नमस्कार दोस्तों, आप सबों का बहुत बहुत स्वागत है यूट्यूब चैनल msadvisor में। और दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग डीएलएड कोर्स 509 के पार्ट नंबर दो में लगभग 30 इंपॉर्टेंट एमसीक्यू यानी कि बहुविकल्पीय प्रश्न करेंगे। और दोस्तों, अगर आपने पिछले वीडियो को नहीं देखा है, जहाँ की मैंने डीएलएड कोर्स 508 के आठ पार्ट में लगभग 230 क्वेश्चंस कराया है, अगर आपने उन सभी वीडियो को नहीं देखा है तो प्लीज़ आप इस वीडियो को देख लें। उसमें जितने भी क्वेश्चन आपको कराए गए हैं वो सारे क्वेश्चंस जो भी आपके स्टडी मटेरियल दिए गए हैं उसी से सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लिए गए हैं। दोस्तों, अगर आप सारे क्वेश्चंस को कर लेते हैं तो आप निश्चित रूप से एग्जाम में आठ से दस क्वेश्चंस कर पाएंगे। तो इसीलिए आप उन सारे क्वेश्चंस को अच्छे तरीके से कर लें। उन सारे वीडियो के प्लेलिस्ट का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में या फिर आपको इस वीडियो के फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगा, जहां के आप डायरेक्ट क्लिक करके उन सभी वीडियो को देख पाएंगे। और दोस्तों, डीएलएड कोर्स 509 का अगर पार्ट नंबर एक आपने नहीं देखा है तो उसका भी लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में या फिर आपको इस वीडियो के फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगा, जहां के आप डायरेक्ट क्लिक करके उन सभी वीडियो को देख सकते हैं। और दोस्तों, आपसे रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। जो भी आपका व्हाट्सएप ग्रुप है, Facebook ग्रुप है, वहाँ पर इस वीडियो को जरूर शेयर करें ताकि सभी तक ये वीडियो पहुँच सके और वो भी अपने तैयारी को अच्छे तरीके से कर सकें। तो चलिए इस वीडियो को यहाँ पे शुरू करते हैं और देखते हैं कि आज यहाँ पे डीएलएड कोर्स 509 के पार्ट नंबर दो में क्या-क्या यहाँ पे क्वेश्चंस रखे गए हैं। इसमें अगर देखें तो पहला जो क्वेश्चन यहाँ पे दिया गया है, सामाजिक विज्ञान में शिक्षा का महत्व किन कारणों से है। इसके लिए ऑप्शन दिए गए हैं। ऑप्शन ए दिया गया है सामाजिक दृष्टि से, ऑप्शन बी दिया गया है व्यक्तिगत दृष्टि से, ऑप्शन सी दिया गया है ए और बी दोनों सही है, ऑप्शन डी दिया गया है उपयुक्त में से कोई नहीं। तो इसमें आपको बताना है कि सामाजिक विज्ञान में शिक्षा का महत्व किन कारणों से है। तो इसमें आपको जो भी सही आंसर लगता है वो आप नीचे कमेंट्स कर सकते हैं। और दोस्तों, आप लास्ट में ये भी कमेंट्स करें कि आपने टोटल कितने क्वेश्चन सही किए हैं और आपको ये वीडियो कैसा लगा वो भी आप नीचे कमेंट्स करके जरूर बताएं। तो इसका सही आंसर होगा वो है ऑप्शन सी, यानी कि इसमें जो भी ऑप्शन ए और बी दिया गया है सामाजिक दृष्टि से या फिर व्यक्तिगत दृष्टि से, ये दोनों बिल्कुल सही है। फिर अगला क्वेश्चन दिए गए हैं, नालंदा विश्वविद्यालय को किसने ध्वस्त किया था। तो इसके लिए ऑप्शन दिए गए हैं। ऑप्शन ए दिया गया है बख्तियार खिलजी, ऑप्शन बी दिया गया है इल्तुतमिश, ऑप्शन सी दिया गया है बलबन, ऑप्शन डी दिया गया है सिकंदर लोदी ने। तो इसमें आपको बताना है कि नालंदा विश्वविद्यालय को किसने ध्वस्त किया था। तो इसका सही आंसर होगा बख्तियार खिलजी ने। तो बख्तियार खिलजी के द्वारा जो है नालंदा विश्वविद्यालय को ध्वस्त किया गया था। और दोस्तों, आपको यहाँ पे हम बता दें कि यहाँ पे जो भी लाइब्रेरी थे, यानी कि नालंदा विश्वविद्यालय में जो भी लाइब्रेरी था, यहाँ पे इतने पुस्तक थे कि, कि इनके द्वारा जब यहाँ पे आग लगाया गया तो लगभग तीन से चार मंथ तक जो है आग जलते रहा था। तो आप सोच सकते हैं कि नालंदा विश्वविद्यालय में पहले कितने सारी पुस्तकें थी। फिर अगला क्वेश्चन दिया गया है, सामाजिक विज्ञान डैश हस्तांतरण में सहायक है। इसके लिए ऑप्शन दिए गए हैं। ऑप्शन ए दिया गया है कला के, ऑप्शन बी दिया गया है विज्ञान के, ऑप्शन सी दिया गया है शिक्षा के, ऑप्शन डी दिया गया है गुणों के। तो इसमें आपको बताना है कि सामाजिक विज्ञान डैश हस्तांतरण में सहायक है। तो इसका सही आंसर होगा वो है ऑप्शन सी, यानी कि शिक्षा के।
फिर अगला क्वेश्चन दिया गया है, सामाजिक ज्ञान जीवन की ठोस परिस्थितियों का ज्ञान देता है, यह कथन किसका, यानी कि जो भी यहाँ पे स्लोगन दिए गए हैं ये किनके द्वारा बोला गया है वो आपको बताना है। इसके लिए ऑप्शन दिया गया है, ऑप्शन ए दिया गया है जॉन डीवी का, ऑप्शन बी दिया गया है रूसो का, ऑप्शन सी दिया गया है रॉस का, ऑप्शन डी दिया गया है स्किनर का। तो इसका सही आंसर होगा वो है ऑप्शन ए, यानी कि जॉन डीवी का। फिर अगला क्वेश्चन दिया गया है, सामाजिक विज्ञान युवकों को अपनी डैश के चुनाव में सहायक सिद्ध होते हैं। इसके लिए ऑप्शन दिया गया है, ऑप्शन ए दिया गया है कार्य क्षमता, ऑप्शन बी दिया गया है जीवन क्रियाओं, ऑप्शन सी दिया गया है ए और बी दोनों के, ऑप्शन डी दिया गया है इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर होगा वो है ऑप्शन बी, यानी कि जीवन क्रियाओं, यानी कि सामाजिक विज्ञान युवकों को अपनी जीवन क्रियाओं के चुनाव में सहायक सिद्ध करता है। फिर अगला क्वेश्चन दिया गया है, शिक्षण की नवीन विधियां कौन कौन सी है। ऑप्शन दिए गए हैं, ऑप्शन ए दिया गया है परियोजनावादी विधियां, ऑप्शन बी दिया गया है योजना पद्धति, ऑप्शन सी दिया गया है इकाई पद्धति, ऑप्शन डी दिया गया है उपयुक्त सभी। तो इसमें आपको बताना है कि शिक्षण की नवीन विधियां कौन कौन सी है। तो इसका सही आंसर होगा वो है ऑप्शन डी, यानी कि उपयुक्त सभी। तो इसमें जो भी ऑप्शन ए बी सी दिए गए हैं, परियोजनावादी विधियां, योजना पद्धति या फिर इकाई पद्धति, ये तीनों बिल्कुल सही है। फिर अगला क्वेश्चन दिए गए हैं, भारतीय विद्यालयों में सामाजिक अध्ययन का उद्देश्य है। ऑप्शन दिए गए हैं, ऑप्शन ए दिया गया है मानव की सांस्कृतिक धरोहर, ऑप्शन बी दिया गया है मानव की परस्पर अन्योन्याश्रितता, ऑप्शन बी दिया गया है ए और बी दोनों सही है, ऑप्शन डी दिया गया है उपयुक्त में से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर होगा वो है ऑप्शन सी, यानी कि इसमें जो भी ऑप्शन ए और बी दिए गए ये दोनों बिल्कुल सही है। फिर अगला क्वेश्चन दिए गए हैं, थॉमस कार्लाइल का संबंध है। इसके लिए ऑप्शन दिए गए हैं, ऑप्शन ए दिया गया है फ्रांस की क्रांति से, ऑप्शन बी दिया गया है इंग्लैंड की क्रांति से, ऑप्शन सी दिया गया है रूस की क्रांति से, ऑप्शन डी दिया गया है अमेरिका की क्रांति से। तो इसका सही आंसर होगा वो है ऑप्शन ए, यानी कि फ्रांस की क्रांति से। फिर अगला क्वेश्चन दिए गए हैं, बारडोली सत्याग्रह कब शुरू हुआ था। इसके लिए ऑप्शन दिए गए हैं, ऑप्शन ए दिया गया है 1926 ईस्वी में, ऑप्शन बी दिया गया है 1927 ईस्वी में, ऑप्शन सी दिया गया है 1928 ईस्वी में, ऑप्शन डी दिया गया है उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में। तो इसमें आपको बताना है कि बारडोली सत्याग्रह कब शुरू हुआ था। इसका सही आंसर होगा वो है ऑप्शन सी, यानी कि 1928 ईस्वी में। फिर अगला क्वेश्चन दिए गए हैं, आज की शिक्षा किस प्रकार की है। ऑप्शन दिए गए हैं, ऑप्शन ए दिया गया है शिक्षक केंद्रित, ऑप्शन बी दिए गए हैं बाल केंद्रित, ऑप्शन सी दिया गया है पाठ्यक्रम केंद्रित, ऑप्शन डी दिया गया है उपयुक्त सभी। तो इसका सही आंसर होगा वो है ऑप्शन बी, यानी कि बाल केंद्रित, यानी कि आज की जो भी शिक्षा है वो बाल केंद्रित है। फिर अगला क्वेश्चन दिए गए हैं, उद्देश्यों का वर्गीकरण सर्वप्रथम किसने प्रस्तुत किया। इसके लिए ऑप्शन दिए गए हैं, ऑप्शन ए दिया गया है बिल मैट्रिक, ऑप्शन बी दिया गया है B S Bloom, option C दिया गया है बिन रिचर्डसन, ऑप्शन डी दिया गया है लीडन लार्ड। तो इसका सही आंसर होगा वो है ऑप्शन बी, यानी कि बी एस ब्लूम ने। फिर अगला क्वेश्चन दिए गए हैं, निम्न में से कौन सा तत्व सामाजिक अध्ययन के क्षेत्र में नहीं आता है? इसके लिए ऑप्शन दिए गए हैं। ऑप्शन ए दिया गया है समाज संबंधित तत्व, ऑप्शन बी दिया गया है श्रम विभाजन संबंधित तत्व, ऑप्शन सी दिया गया है विज्ञान संबंधित तत्व, ऑप्शन डी दिया गया है आवास संबंधित तत्व। तो इसमें आपको बताना है कि निम्न में से कौन सा तत्व सामाजिक अध्ययन के क्षेत्र में नहीं आता है। तो इसका सही आंसर होगा वो है ऑप्शन डी, यानी कि आवास संबंधित तत्व। फिर अगला क्वेश्चन दिए गए हैं, शिक्षण विधियों की आवश्यकता किन कारणों से है? इसके लिए ऑप्शन दिए गए हैं। ऑप्शन ए दिया गया है छात्रों को ज्ञान हेतु, ऑप्शन बी दिया गया है कुशलता निर्माण हेतु, ऑप्शन सी दिया गया है ए और बी दोनों सही है, ऑप्शन डी दिया गया है इनमें से कोई नहीं। तो इसमें आपको बताना है कि शिक्षण विधियों की आवश्यकता किन कारणों से है। तो इसका सही आंसर होगा वो है ऑप्शन सी, यानी कि ए और बी जो भी यहाँ पे ऑप्शन दिए गए हैं छात्रों की ज्ञान हेतु या फिर कुशलता निर्माण हेतु, ये दोनों बिल्कुल सही है। फिर अगला क्वेश्चन दिया गया है, बिहार में वर्तमान पुरुष साक्षरता दर कितना है? तो इसके लिए ऑप्शन दिए गए हैं। ऑप्शन ए दिया गया है तिहत्तर पॉइंट पाँच प्रतिशत, ऑप्शन बी दिया गया है पचहत्तर पॉइंट पाँच प्रतिशत, ऑप्शन सी दिया गया है बहत्तर पॉइंट पाँच प्रतिशत, ऑप्शन डी दिया गया है चौहत्तर पॉइंट पाँच प्रतिशत। तो इसमें आपको बताना है कि बिहार में वर्तमान पुरुष साक्षरता दर कितना है। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा वो है ऑप्शन ए, यानी कि तिहत्तर पॉइंट पाँच प्रतिशत। दोस्तों जो भी यहाँ पे क्वेश्चंस दिए गए हैं बिहार में वर्तमान पुरुष साक्षरता दर जो है, तो इसका क्या सही आंसर होगा इसको आप एक बार नेट पर चेक कर लें, क्योंकि इसमें मुझे थोड़ा सा कंफ्यूजन है, इसमें ए और बी में से हो सकता है, तो बी भी इसका आंसर हो सकता है कि पचहत्तर पॉइंट पाँच जो है, क्योंकि 2011 के जनगणना के हिसाब से जो मैंने चेक नहीं किया है कितना दिया गया है, तो आप भी इसे नेट पर चेक कर सकते हैं और जो भी आपको इसका सही आंसर लगता है वो आप नीचे कमेंट करके जरूर बताएं। फिर अगला क्वेश्चन दिए गए हैं, संथाल विद्रोह कब शुरू हुआ था? इसके लिए ऑप्शन दिए गए हैं। ऑप्शन ए दिया गया है अठारह सौ छप्पन से संतावन में, ऑप्शन बी दिया गया है अठारह सौ पचपन से छप्पन में, ऑप्शन सी दिया गया है अठारह सौ अंठावन से उनसठ में, ऑप्शन डी दिया गया है अठारह सौ उनसठ से साठ में। तो इसमें आपको बताना है कि संथाल विद्रोह कब शुरू हुआ था। तो इसका सही आंसर होगा वो है ऑप्शन बी, यानी कि अठारह सौ पचपन से छप्पन में। फिर अगला क्वेश्चन दिए गए हैं, ब्रिटिश सरकार में सर्वप्रथम जनगणना कब किया गया था? इसके लिए ऑप्शन दिए गए हैं। ऑप्शन ए दिया गया है अठारह सौ बहत्तर में, ऑप्शन बी दिया गया है अठारह सौ इक्यासी में, ऑप्शन सी दिया गया है उन्नीस सौ नौ में, ऑप्शन डी दिया गया है उन्नीस सौ दस में। तो इसमें आपको बताना है कि ब्रिटिश सरकार में सर्वप्रथम जनगणना कब किया गया था। तो इसका सही आंसर होगा वो है ऑप्शन ए, यानी कि अठारह सौ बहत्तर में। फिर अगला क्वेश्चन दिए गए हैं, मुझे संस्कृत एवं अरबी का ज्ञान नहीं है, ऐसा किसने कहा था? इसके लिए ऑप्शन दिए गए हैं। ऑप्शन ए दिया गया है कनिंघम, ऑप्शन बी दिया गया है मैकाले, ऑप्शन सी दिया गया है हेस्टिंग्स, ऑप्शन डी दिया गया है इनमें सभी। तो इसका सही आंसर होगा वो है ऑप्शन बी, यानी कि मैकाले ने। फिर अगला क्वेश्चन दिए गए हैं, चंपारण सत्याग्रह किस वर्ष शुरू हुआ था? इसके लिए ऑप्शन दिए गए हैं। ऑप्शन ए दिया गया है उन्नीस सौ सोलह ईस्वी में, ऑप्शन बी दिया गया है उन्नीस सौ पंद्रह ईस्वी में, ऑप्शन सी दिया गया है उन्नीस सौ सत्रह ईस्वी में, ऑप्शन डी दिया गया है उन्नीस सौ अठारह ईस्वी में। तो इसमें आपको बताना है कि चंपारण सत्याग्रह किस वर्ष शुरू हुआ था। तो इसका सही आंसर होगा वो है ऑप्शन सी, यानी कि उन्नीस सौ सत्रह ईस्वी में।
फिर अगला क्वेश्चन दिए गए हैं, नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की थी? इसके लिए ऑप्शन दिए गए हैं, ऑप्शन ए दिया गया है चंद्रगुप्त मौर्य ने, ऑप्शन बी दिया गया है अजात शत्रु ने, ऑप्शन सी दिया गया है कुमार गुप्त ने, ऑप्शन डी दिया गया है वेन साग ने। तो इसका सही आंसर होगा वो है ऑप्शन सी, यानी कि कुमार गुप्त ने, यानी कि कुमार गुप्त के द्वारा जो है नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना की गई थी। फिर अगला क्वेश्चन दिए गए हैं, छात्रों को समाज के निकट ले जाने का सर्वोत्तम साधन है। इसके लिए ऑप्शन दिए गए हैं, ऑप्शन ए दिया गया है वन भ्रमण, ऑप्शन बी दिया गया है सामाजिक उपदेश, ऑप्शन सी दिया गया है समाज सेवा शिविर, ऑप्शन डी दिया गया है उपयुक्त सभी। तो इसमें आपको बताना है कि छात्रों को समाज के निकट ले जाने का सर्वोत्तम साधन कौन सा है। तो इसका सही आंसर होगा वो है ऑप्शन डी, यानी कि जो भी यहाँ पे ऑप्शन ए बी सी दिए गए हैं ये तीनों बिल्कुल सही है। फिर अगला क्वेश्चन दिए गए हैं, कौन कौन से साधन प्राकृतिक साधन होते हैं? ऑप्शन दिया गया है, ऑप्शन ए दिया गया है भूमि, ऑप्शन बी दिया गया है जल, ऑप्शन सी दिया गया है हवा, ऑप्शन डी दिया गया है उपयुक्त सभी। तो इसका सही आंसर होगा वो है ऑप्शन डी, यानी कि उपयुक्त सभी। तो इसमें जो भी ऑप्शन ए बी सी दिए गए हैं ये तीनों बिल्कुल सही है। फिर अगला क्वेश्चन दिया गया है, सामाजिक विज्ञान के ज्ञानोपयोग के उद्देश्य के तत्व हैं। इसके लिए ऑप्शन दिया गया है, ऑप्शन ए दिया गया है नियम, सिद्धांत वो सामान्यीकरण, ऑप्शन बी दिया गया है संबंध, ऑप्शन सी दिया गया है तथ्य, ऑप्शन डी दिया गया है उपयुक्त सभी। तो इसका सही आंसर होगा वो है ऑप्शन डी, यानी कि उपयुक्त सभी। तो इसमें जो भी ऑप्शन ए बी सी दिए गए हैं तीनों बिल्कुल सही है। फिर अगला क्वेश्चन दिए गए हैं, भारत में किस प्रकार की प्रगति की मांग की गई? इसके लिए ऑप्शन दिए गए हैं, ऑप्शन ए दिया गया है औद्योगिक, ऑप्शन बी दिया गया है वैज्ञानिक, ऑप्शन सी दिया गया है ए और बी दोनों, ऑप्शन डी दिया गया है इनमें से कोई नहीं। तो आपको इसमें बताना है कि भारत में किस प्रकार की प्रगति की मांग की गई थी। तो इसका सही आंसर होगा वो है ऑप्शन सी, यानी कि इसमें जो भी ऑप्शन ए और बी दिया गया था औद्योगिक और वैज्ञानिक, ये दोनों बिल्कुल सही है। फिर अगला क्वेश्चन दिए गए हैं, इतिहास के पिता कौन है? इसके लिए ऑप्शन दिए गए हैं, ऑप्शन ए दिया गया है हेरोडोटस, ऑप्शन बी दिया गया है थॉमस कार्लाइल, ऑप्शन सी दिया गया है थुसीडाइडस, ऑप्शन डी दिया गया है प्रोफेसर रेनियर। तो इसका सही आंसर होगा वो है ऑप्शन ए, यानी कि हेरोडोटस। फिर अगला क्वेश्चन दिए गए हैं, ज्योग्राफी का अर्थ है। इसके लिए ऑप्शन दिया गया है, ऑप्शन ए दिया गया है पृथ्वी और वर्णन, ऑप्शन बी दिया गया है साहित्य और वर्णन, ऑप्शन सी दिया गया है इतिहास और वर्णन, ऑप्शन डी दिया गया है समाज और वर्णन। तो इसका सही आंसर होगा वो है ऑप्शन ए, यानी कि पृथ्वी और वर्णन। फिर अगला क्वेश्चन दिए गए हैं, सामाजिक विज्ञान पढ़ाने के पीछे मुख्य उद्देश्य है। ऑप्शन दिया गया है, ऑप्शन ए दिया गया है समन्वित ज्ञान प्रदान करना, ऑप्शन बी दिया गया है एक नया विषय बनाना, ऑप्शन सी दिया गया है विषयों की संख्या कम करना, ऑप्शन डी दिया गया है उपयुक्त सभी। तो इसका सही आंसर होगा वो है ऑप्शन ए, यानी कि समन्वित ज्ञान प्रदान करना। फिर अगला क्वेश्चन दिए गए हैं, अल नीनो का संबंध है। इसके लिए ऑप्शन दिए गए हैं, ऑप्शन ए दिया गया है समाज से, ऑप्शन बी दिया गया है भूगोल से, ऑप्शन सी दिया गया है इतिहास से, ऑप्शन डी दिया गया है गणित से। तो इसका सही आंसर होगा वो है ऑप्शन बी, यानी कि भूगोल से।
फिर अगला क्वेश्चन दिए गए हैं, भारत की सबसे लंबी नदी है। इसके लिए ऑप्शन दिए गए हैं, ऑप्शन ए दिया गया है गोदावरी, ऑप्शन बी दिया गया है नर्मदा, ऑप्शन सी दिया गया है गंगा, ऑप्शन डी दिया गया है ताप्ती। तो इसमें आपको बताना है कि भारत की सबसे लंबी नदी कौन सी है। तो इसका सही आंसर होगा वो है ऑप्शन सी यानी कि गंगा। फिर अगला क्वेश्चन दिए गए हैं, गंगा नदी भारत के किन राज्यों से होकर गुजरती है। इसके लिए ऑप्शन दिए गए हैं, ऑप्शन ए दिया गया है बिहार, ऑप्शन बी दिया गया है पश्चिम बंगाल, ऑप्शन सी दिए गए हैं उत्तर प्रदेश, ऑप्शन डी दिया गया है इनमें सभी। तो इसका सही आंसर होगा वो है ऑप्शन डी, यानी कि इसमें जो भी ऑप्शन ए बी सी दिए गए हैं ये तीनों स्टेट से होकर गंगा नदी गुजरती है। फिर अगला क्वेश्चन दिए गए हैं, राजनीति के औपचारिक उपकरण कहलाता है। इसके लिए ऑप्शन दिए गए हैं, ऑप्शन ए दिया गया है सरकार, ऑप्शन बी दिया गया है संस्थान, ऑप्शन सी दिया गया है संविधान, ऑप्शन डी दिया गया है इनमें सभी। तो इसमें आपको बताना है कि राजनीति के औपचारिक उपकरण क्या कहलाता है। तो इसका सही आंसर होगा वो है ऑप्शन डी यानी कि इनमें सभी। तो इसमें जो भी ऑप्शन ए बी सी दिए गए थे, सरकार, संस्थान, संविधान, ये तीनों बिल्कुल सही है। तो ये दोस्तों आज के 30 इंपॉर्टेंट एमसीक्यू यानी कि बहुविकल्पीय प्रश्न थे। ये डीएलएड कोर्स 509 का पार्ट नंबर 2 था। दोस्तों आपके वीडियो कैसा लगा आप नीचे कमेंट करके जरूर बताएं, और आज आपने कितने क्वेश्चन सही किए हैं वो भी आप नीचे कमेंट करके बताएं। और दोस्तों अगर आपने पिछले के वीडियो को नहीं देखा है जहां कि मैंने आपको डीएलएड कोर्स 508 के 8 पार्ट में लगभग 230 क्वेश्चन कराए हैं और डीएलएड कोर्स 509 के एक पार्ट में 30 क्वेश्चन कराया है। अगर आपने इन सही वीडियो को नहीं देखा तो इन सही वीडियो को आप देख लें। इनके प्लेलिस्ट का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में या फिर आपको इस वीडियो के फर्स्ट मिनट में मिल जाएगा, जहां कि आप डायरेक्ट क्लिक करके इन सही वीडियो को देख सकते हैं। और दोस्तों इसी तरह के आगे वीडियो के साथ बढ़ने के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, उसके बाद नोटिफिकेशन का बेल है उसे आप जरूर क्लिक करें ताकि आने वाला वीडियो आपको बिल्कुल फ्री में सबसे पहले मिलता रहे। और दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए आप सबों का बहुत बहुत धन्यवाद।